तो बिग बॉस ने खुद को एक्सपोस कर लिया, एक तरफ प्र्यांका लगातार एक्सपोस कर रही हैं बिग बॉस को, और दूसरी तरफ यहाँ पर बिग बॉस खुद को ही एक्सपोस करते वे नजर आ रहें, क्योंकि शायद वो भूल गएगी कुछ वक्त पहले उन्होंने क्या कहा था, सलमान ने निमृत के लिए का खा था और अचानक से उन्हों ने प्लैटर में सजा कर के नमृत को केप्टन सी दे दी, जो पिछला वाला नॉमिनेशन टास्क हुआ था, उसमें यहाँ पर जो टास्क डिजाइन हुआ था नॉमिनेशन टास्क उसमें बिग बॉस ने खुद निमृत को लॉस्ट केटिगरी में रखा हुआ था सल्मान खान ने कहा था कि निमृत को और आलू आ लिया मतलब अभी तक कि अब्दू चला गिया जिनकी वज़े से आप दिख रही थी यह चीज सल्मान खान ने बोली तो अब यह अचानक से ऐसा क्या हुआ जिसकी वज़े से उनको थाली में सजा करके कैप्टेंसी दे दी गई निमृत के पापा बाहर की जंता जो खुद कह रही है कि निमृत का गेम इंडिविज्वल नहीं है जिसने अभी तक के अपना इंडिविज्वल गेम खेला नहीं है उसको कैसे कैप्टेंसी मिल सकती है मतलब कमानी की जरूत नहीं पड़ी पहले दिन जब वो एंट्री करी थी तब भी कमाया नहीं और अब जब यह जो सीजन एक खतम होने पर आया है आखरी पड़ावे तब भी आपने बाकैदा उनको कैप्टेंसी हातों में दे दिये ताकि वो टिकेट टू फिनाले वीक जीत सके प्रियांका एक्स्पोस कर रही है बंदी बिग बॉस को बहुत अच्छी तरीके से कि मतला 15 हफते तक के जिनको वेक अप कॉल दिया गया यहां पर तो वो डिजर्विंग है नहीं मैं जदा डिजर्विंग हूँ क्योंकि मेरे ओपीनियन रहे मैंने यहां पर इंडिविज्वल गेम खेल रहा है मेरे मुद्दे रहे और सच में ऐसा हुआ है क्योंकि काफी मुद्दे रहे जिन पर प्रियांका की अफकोस क्लास भी लगा ही गये बैश्रिंग की गये बैश्रिंग कर कर के TRP भी साबने आई है लेकिन निमरित का क्या निमरित कहाँ पर अपना इंडिविज्वल गेम खेलती भी नजर आई है जो बिग बॉस ने इतनी आसानी से उनको थाली में सजा करके कैप्टेंसी दी ताकि वो टिकेट टू फिनाले वीक जीट जाए लेकिन प्रियांका ने तो देखिए वो अपने लिए स्टाल ले रही है यहां पर उनके दोस्त जो कि निम्रित के दोस्ते हैं मंडली के मेंबर से वो भी निम्रित के लिए अगरी नहीं कर रहे हैं कही ना कही उन बोलना चाहरे लेकिन दोस्ते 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 दोस्त के लिए बोल नहीं पा रहे है जब मौका आया कि किन दो कंटेस्टेंट को टिकेट टू फिनाले वीक में पहुचना चाहिए, कैप्टन अब बनना चाहिए, तो शिव ने यहाँ पर नाम नहीं लिया निमृत का, उन्होंने MC स्टेन का नाम लिया और प्रयांका चाहर चौधरी का नाम लिया, MC स्टेन ने श अपिनियन तो रहा है, निमृत अकेली कभी ना खेली, एक बार फिर से प्रयांका चाहर चौधरी ने यह चीज़ कहती भी नजर आई है प्रयांका चाहर चौधरी, तो दोस्तों क्या कहना चाहेंगे, कॉमेंट करके जरूर बताएं, वीडियो पसंद आता है, तो लाइक कर साथ ही चनल को सब्सक्राइब करें, थैंक यू